अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है जी आप सब ठीक ठाक होंगे। आज आपके साथ एक पॉकेट वाली फ़्रॉक जो है वो शेयर करूँगी। इसको किस तरह से स्टिच किया है तो ये मैं, मैं पूरा मेथड आज आपके साथ शेयर करूँगी। आपने काइंडली वीडियो को स्किप नहीं करना, इसको गौर से देखना है ताकि आपको प्रॉपर समझ आ सके, क्योंकि ये फ़्रॉक जो है ये स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाऊँगी। अगर आप इसमें से कोई भी स्टेप जो है वो छोड़ देंगे तो फिर आपकी फ़्रॉक जो है उसकी लुक प्रॉपर जो है वो अच्छी नहीं आएगी। तो इस वजह से आपने इस वीडियो को जो है वो पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है, ठीक है। अब जी सबसे पहले ये देख लें जी, इसके लिए जो मैंने फैब्रिक लिया है, अगर मैं ऑल ओवर फैब्रिक लेती एक जैसा ही प्रिंट तो आपको वाज़े तौर पे समझ नहीं आनी थी, इसलिए मैंने इस तरह का प्रिंट जो है वो सिलेक्ट किया है ताकि जब मैं इसके तमाम पैनल्स जो हैं वो अलग अलग cutting करूं तो आपको प्रॉपर समझ आ सके। ये जी बाजुओं का फैब्रिक है और दूसरा जो है ये वाला ये shirt का है, फ्रंट और बैक का फैब्रिक, ठीक है। ये अब जी ये देखें जी, पहले इसकी जी मेजरमेंट कर लेंगे। बैक और फ्रंट दोनों मैंने अभी इकट्ठा रखा है, अभी cutting नहीं की, अभी मैंने इसकी मेजरमेंट जो है वो की है। तो जो बैक है और फ्रंट है उसकी टोटल जो लंबाई बनती है हमारी वो चालीस बनती है। अब दरमियान वाला जो पैनल है वो मैंने रखना है ग्यारह इंच, तो मैं ग्यारह इंच से थोड़ा सा बड़ा ही उसको cutting करूँगी। अगर आप ये मीडियम साइज़ में बना रही हूँ तो इसमें चेस्ट साइज़ जो है उसका वो हम रखेंगे ट्वेंटी। अगर आप इससे थोड़ा कम रखना चाह रहे हैं तो आप इसमें माइनस कर दें इंचेस, और अगर आप बढ़ाना चाह रहे हैं तो इंचेस जो है वो आप प्लस कर दें। वो आपने अपनी हाइट के और अपने वेट के अकॉर्डिंग करना है, लेकिन ये एक जस्ट आइडिया है कि आपने इसको स्टिच किस तरह से करना है। मेथड पूरा पर आप फॉलो करेंगे तो आपको बिल्कुल समझ आ जाएगी, फिर आप, आप इसको अपने साइज़ के अकॉर्डिंग भी स्टिच कर सकेंगे, ठीक है जी। अब जी पहले तो cutting करके तो इसके जो प्रॉपर जो मैंने पैनल्स हैं वो अलग कर लेने हैं, क्योंकि इसकी cutting जो है वो स्टेप बाय स्टेप है और प्रिंट भी आप देख लें दरमियान वाला जो है वो डिफरेंट है, साइड वाला डिफरेंट है। इसी प्रिंट के डिफरेंस की वजह से आपको इसके जो पैनल हैं उनमें डिफरेंस महसूस होगा और आप इसको प्रॉपर जो है वो cutting और stitching इसकी कर सकेंगे, ठीक है। ये भी देख लें, ये भी थोड़ा सा प्रिंट जो है उससे अलग है। तमाम मेथड को आपने प्रॉपर फॉलो करना है। अब सबसे पहले इसका जो दरमियान वाला पैनल है ना वो cutting करके जी हमने अलग कर लेना है। दरमियान वाला पैनल इसकी चौड़ाई मैंने आपको पहले बताई थी और लंबाई भी दोबारा से बता देती हूँ कि इसकी जो चौड़ाई है वो देखें बारह है, तैयार होने के बाद ग्यारह रह जाएगी, ठीक है। और जो लंबाई है वो चालीस है, ठीक है। लंबाई जो है वो चालीस है और चौड़ाई जो है वो बारह है।
अब आपने क्या करना है, इस तरह के दो पैनल कट कर लेने, एक बैक का और एक फ्रंट का, ठीक है। चालीस इसकी लंबाई है और बारह इसकी चौड़ाई है। अब इसको अलग साइड पे रख दें। अब मैं ये देखें जी दो पैनल हैं, ठीक है, बैक का और फ्रंट का। अब मज़ीद कपड़ा लेते हैं। ये जो इसकी साइडों से था मैंने cutting कर लिया है, आपको मेजरमेंट इसकी बताती हूँ। ये देखिए जी सत्रह इंच इसकी है लंबाई और चौड़ाई कितनी है, सात इंच। सत्रह इंच लंबाई, सात इंच चौड़ाई। ये चार आपने पीस इस तरह से कट करके अलग कर लेने हैं। ये टोटल चार पीस हैं, ठीक है। ये अलग कर लिए। अब इसके बाद जी क्या करना है, अब इसके बाद हम ये वाला लेंगे कपड़ा। इसकी भी लंबाई और चौड़ाई मैं आपको मेजर करके बताती हूँ जी। तेईस जो है वो इसकी लंबाई है और सोलह इसकी चौड़ाई है और ये दो पीस हैं, ठीक है। जो पहले मैंने आपको दिखाए थे वो भी दो पैनल थे, फिर जो बाद में दिखाए वो चार, और ये जो दिखाए हैं ये दो हैं, ठीक है। ये पहले आपने cutting करके इनको अलग कर लेना है, फिर मैं स्टेप बाय स्टेप आपको इसकी stitching जो है वो भी समझाती हूँ। ये देखें दो हैं ये, इनको आपने दरमियान से cutting नहीं करना है। अब ये वाला जो है इस kapray की मेजरमेंट कर लेते हैं। इसकी जो टोटल मेरे पास चौड़ाई है वो आई है जी छः इंच और जो लंबाई है वो आई है उन्नीस इंच। अब इसके दरमियान में मार्क करेंगे तीन इंच पे और इंची टेप को ऐसे रखेंगे और एक नोक वाली जो कली है उसकी cutting कर लेंगे। ये भी चार हम cutting करेंगे। ये जो kapray की चार तह है मैंने लगाई हैं, तो आपने दोनों साइड से बराबर जो है वो cutting इसकी करनी है। और ये चार पीस हैं, इनको भी cutting करके अलग कर लेंगे। सबसे पहले cutting का काम कर लेंगे, उसके बाद इनको अटैच कैसे करना है, स्टिच कैसे करना है, फिर मैं आपको ये बताऊंगी। अब जी ये देखें जी, ये चार हैं ये, ठीक है। अब इनको भी अलग कर लेंगे। अलग करने के बाद जी अब इसकी सिलाई शुरू करते हैं। सबसे पहले तो जी गला बनाना है इसका। गला आप इस पे जो भी आपको सहूलत है बनाने में आप बना सकते हैं, गोल भी बना सकते हैं, वी भी बना सकते हैं, जो आप आसानी से बना सकें वो गला बना लें, ठीक है। अब ये जो पैनल जो थे ना, जो पहले मैंने आपको दिखाए थे, जो चार थे, वो इस पे अटैच करने हैं। वो किस तरह से अटैच करने हैं, अपने कंधे से उसको सिलाई शुरू करनी है और जहाँ पैनल ख़त्म होता है वहाँ से आपने एक इंच सिलाई छोड़ देनी है। कंधे से आपने सिलाई इसकी यहाँ से शुरू करनी है और इधर ला के छोड़ देनी है दोनों साइड पे। इसी तरह सेम बैक पे भी अटैच करने हैं ये पैनल और फ्रंट पे भी। ये देखें, जब आपकी एक इंच सिलाई रह जाएगी तो आपने सिलाई को पक्का कर देना है, पूरा कपड़ा नहीं सिलाई करना। अब बैक और फ्रंट पे सेम मैंने स्टिच कर लिए हैं। स्टिच करने के बाद मैंने इनका जो एक एक इंच कपड़ा था नीचे से वो स्टिच नहीं किया, उसको मैंने छोड़ दिया है। अब मैं इसकी जी पहले ऊपर से अपना जो फिटिंग के हिसाब से है वो cutting करूँगी। सबसे पहले आपने ऊपर से cutting करनी है, उसके बाद फिर इसकी सिलाई का अगला प्रोसीजर आपने शुरू करना है। ये बिल्कुल एक आसान मेथड है। इस तरीके से अगर आप करेंगे तो आप प्रॉपर इस frock को कैसे कट और स्टिच करना फॉलो कर लेंगे। ये देखें जी, मैंने कमर तक निशान लगा लिए हैं कंधे का भी। तो अब बैक और फ्रंट रख के तो इनकी cutting जो है वो कर लेंगे। cutting देखें मैंने कर ली है। cutting करके अब इनको सीधा करेंगे। अब जो बैक है वो भी फ्रंट के साथ जो है अटैच कर लेंगे। बैक और फ्रंट दोनों अटैच कर लेंगे। इनका गला जो है आपस में कंधे से जोड़ लेंगे हम। और जोड़ के उसके बाद जो है साइड वाली सिलाई वो भी लगा लेनी है। ठीक है, बैक और फ्रंट देखें मैंने अटैच कर ली है, साइड वाली सिलाई मैंने इस पे लगा ली है। अब जी बाकी काम करते हैं इसका। प्रॉपर आपको इसमें गाइड करूंगी इस वीडियो में। साइड वाली सिलाइयाँ लगाने के बाद अब क्या करना है जी, ये यहाँ से मैंने जो एक एक इंच सिलाई थी वो आपको मैंने पहले ही बताया था कि मैंने छोड़ दी है। अब उस सिलाई में क्या चीज़ हमने अटैच करनी है वो मैं आपको बताती हूँ। पहले जी ये वाली जो है ना योक जो हमने काटी थी नोक वाली कली, पहले इसको अटैच करेंगे। ये देखें, अब देखें प्रिंट का जो डिफरेंस था उसकी वजह से आपको प्रॉपर यकीनन समझ आ रही होगी कि हमने बाद में क्या अटैच करना है। ठीक है, अब ये वाली जो है ये भी मैंने इसके साथ अटैच कर ली है, सिलाई लगा ली एक साइड से, और इसकी भी मैंने जो फिटिंग की सिलाई थी वो मैंने लगा ली है। ठीक है, अब इस kapray को इस तरह से खोलेंगे।
और खोल के बिल्कुल इसके बराबर साइज़ का हम ये कपड़ा लेंगे। ये हमने पॉकेट अटैच करनी है तो आपने फिटिंग के बाद जो आपकी मेजरमेंट है चौड़ाई उस हिसाब से लेनी है और जो लंबाई है इसकी वो आपने लेनी है सोलह इंच। ये पॉकेट हमने बनानी है, ये जी इस तरह से कपड़ा रखेंगे और इस पर सिलाई लगा लेंगे। पहले ये सिलाई लगाते हैं, फिर मैं आपके साथ बाकी मेथड जो है वो शेयर करती हूँ। ये देखें, ऐसे कपड़ा रखेंगे और जी ये देखें जी सिलाई लगा ली है, ठीक है। ये देखें मैंने दोनों साइड पे ये सिलाई लगा ली है। ये बैक और फ्रंट दोनों पे चूंकि हमने अटैच कर लिया था तो दोनों पे ही लगी है। अब ये वाला पैनल लेंगे। ये पैनल मैंने आपको लंबाई और चौड़ाई इसकी पहले बता दी थी। अब इस पे ऊपर जो है वो चुनट डालेंगे, ठीक है। ऊपर इसके चुनट डाल लेंगे पहले। चुनट डाल के इसका कपड़ा जो है वो चुनट के धागा खींचने के बाद सेम उतना ही आएगा जितना हमने पॉकेट के लिए जो कपड़ा है वो कट किया है। पॉकेट के लिए कपड़ा आपने कट कैसे करना है, जब आपने फिटिंग कर लेनी है तो जो आपने ऊपर से कपड़ा जो छोड़ा था वहाँ से मेजर आपने करना है, फिर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि पॉकेट के लिए कितना कपड़ा आपको चाहिए। हाँ जी, ये देखें जी पॉकेट मैंने जिस तरह से था अटैच आपको करना बता दिया था। अब इस kapray को इस पे ऐसे रखेंगे पॉकेट के ऊपर और इसको सिलाई लगा लेंगे। ये देखें जी, इस तरह से रखना है और सिलाई लगा लेनी है ऊपर इसके। सिलाई लगाने के बाद फिर ये वाली मैंने पट्टी जो है तैयार की है, ये इस पे रख के तो गुम सिलाई के साथ इसको अटैच कर लेना है। धागा वगैरह यानी कि आपके पॉकेट का कोई नज़र नहीं आना चाहिए। ये देखें पहले आप kapray पे रख के सिलाई लगाएंगे। ये पॉकेट वाले kapray पे हमने रखा है इसे, बिल्कुल इसकी सीधी साइड आपने लेनी है kapray की और इस तरह से स्टिच कर लेना है, ठीक है। अब ये जो पट्टी तैयार की है ये रखनी है और ये इस पे अटैच कर लेनी है। इसको पहले फोल्ड कर लें अच्छी तरह से और उसके बाद इसकी सिलाई लगा लें। इसी तरह भी अंदर अगर आप रख के लगाएंगे तो भी ये सिलाई आसानी के साथ लग जाएगी, क्योंकि मैंने दोनों साइड से जो है बराबर इसको फोल्ड किया है। सिलाई लगाने के बाद इसको अच्छी तरह से आपने प्रेस कर लेना है।
फैब्रिक चूँकि ये विंटर है, धागे इसके थोड़े निकलते हैं, इसको काइंडली इग्नोर कीजिएगा। जी, ये देखें जी, सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो आपने ट्रिम कर देना है इसमें से। अब ये देखें, इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली है, जो पॉकेट थी ना उसको। अब इसको अटैच कैसे करना है ये भी मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए, आपको सिलाई नज़र आ रही होगी। ये जो पॉकेट वाला आपने जो लगाई है, इसको ऐसे रखना है सिलाई पे, ऐसे, सेम। ठीक है, ऐसे रखना है और फिर सिलाई लगानी है। पहले हम पॉकेट को सिलाई कर लेंगे। पॉकेट को हमने साइड पे अटैच नहीं करना, उसको अलग से जो है ना पहले उसकी सिलाइयाँ लगा लेंगे। अगर पॉकेट को साथ अटैच कर देंगे तो थोड़ा खिंचाव आएगा, क्योंकि कपड़ा जो पॉकेट का है वो आपको पता है कम है, चौड़ा और दूसरा ज़्यादा है तो फ्लेयर हमारी प्रॉपर नहीं आएगी। इसलिए साथ अटैच करने से पहले हमने जो पॉकेट है उसको अलग से सिलाई कर लेना है। वो भी मेथड आपके साथ शेयर करती हूँ कैसे करना है। ये देखें, आपने पहले ये देखें जी, ये हमारा पॉकेट का जो हमने कपड़ा अटैच किया था वो है और ये ऊपर वाला हिस्सा है, इसको ऐसे रखना है और रख के ये देखिए पॉकेट पे पहले ऐसे सिलाई लगा लेनी है। दूसरा कपड़ा जो पैनल वाला वो अपने साइड पे कर देना है, सिर्फ आपने पॉकेट पे सिलाई लगानी है। लगाने के बाद अब इसको इस तरह से रख के पैनल ऊपर इसके, तो अब पूरे kapray पे सिलाई लगा लेनी है। अब आपने पॉकेट पे सिलाई नहीं लगानी क्योंकि उस पे हम लगा चुके हैं, उसको पीछे की साइड पे कर लेना है। और जो दोनों पैनल है, नोक वाला और जो सीधा पैनल है, उसको आपस में अटैच कर लेना है। प्रिंट का डिफरेंस होने की वजह से आपको उम्मीद है कि प्रॉपर समझ आ रही होगी कि इसको किस तरह से अटैच करना है हमने। अब आपको पता चल रहा होगा कि अगर ऑल ओवर प्रिंट होता तो फिर आपको पता नहीं चलना था, ज़ाहिर वो सारा एक जैसा होना था तो फिर इतनी समझ नहीं आनी थी। अब ये देखें, ये हमारी फिटिंग वाली सिलाई है और ये देखें जी, ये तैयार हो चुकी है पॉकेट। ठीक है, दरमियान से हमने इस पैनल को कट नहीं किया और ये पॉकेट तैयार हो चुकी है। अब आप इसको जब ऐसे करेंगे तो ये देखें जी, ये एक साइड पे आ जाएगी। जो हमने नोक वाली इसमें कली अटैच की थी उसकी वजह से इसमें फ्लेयर भी ऐड हो चुकी है।
और ये इस तरह से सिलाई कर लिया है। अब दूसरी साइड भी सेम उसी तरह से जैसे मैंने पहली साइड को किया है, सेम उसी तरह से दूसरी साइड भी मैं इसकी अटैच कर लूँगी। पहले ये देखें, यहाँ पॉकेट पे सिलाई लगाएंगे और उसके बाद ऐसे इसको साथ जो है वो अटैच कर लेंगे। kapray की मेजरमेंट चूंकि मैंने पूरी ली थी, इस वजह से मेरा कपड़ा नीचे से जो कम या ज़्यादा बिल्कुल नहीं हुआ। अब जी यहाँ तक तो ये स्टिच हो चुका है। अब मज़ीद इस पे क्या करना है वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। अब देखें जी, जो इसकी चौड़ा लंबाई थी मैंने आपको पहले बताया था ना चालीस है, तो ये लंबाई जो थी मेरे अकॉर्डिंग कम थी। अब मैंने इसमें चार इंच मज़ीद लंबाई ऐड करनी है। उसके लिए मैंने जो इसके स्लीव्स का कपड़ा मिला था उसमें ये बॉर्डर था, उस बॉर्डर को मैंने जॉइंट लेस के साथ जो है वो अटैच कर दिया है और नीचे से सिंपल सिलाई लगा ली है। इस तरह से जो टोटल है वो इसकी लंबाई वो तकरीबन फोर्टी थ्री या फोर्टी टू के करीब आ गई है, क्योंकि पहले फोर्टी थी, ऊपर से कंधे की भी cutting हुई है और स्लीव्स भी मैंने इसके साथ अटैच कर लिए हैं। स्लीव इसके सिंपल बनाए हैं, जॉइंट लेस लगाई है और सामने जो है दूसरी लेस लगाई है। और ये देखें जी, इसकी बैक और फ्रंट पे जो पॉकेट है वो इस तरह से आएंगी। बैक और फ्रंट दोनों पे ये पॉकेट का जो स्टाइल है वो आएगा इस तरह से। और देखें ये फ्लेयर भी काफ़ी इसका ऐड हो चुका है। मैं फ्लेयर की भी मेजरमेंट करके आपको बताती हूँ कि ये नीचे से जो है कितना खुला बना है। और ये सिंपल एक shirt थी जिसको हमने इतना फ्लेयर इसमें ऐड करके इसकी फ़्रॉक जो है वो बनाई है। थर्टी सेवन जो है इसका टोटल फ्लेयर बना है। उम्मीद है जी आपको वीडियो पसंद आई होगी। काइंडली चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं तो बहुत शुक्रिया। वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर कर दें। वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया जी। अल्लाह हाफिज़।